प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि हम कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय दस स्वतंत्रता आंदोलन में मध्यप्रदेश के योगदान पर बात कर रहे हैं। आज हम राष्ट्रीय आंदोलन के समय मध्यप्रदेश की शासन व्यवस्था तथा उन समाचार पत्रों की भूमिका पर बात करेंगे जिन्होंने मध्यप्रदेश में राष्ट्रीय जन जागरण फैलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। साथ ही राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान मध्यप्रदेश में स्थापित उन संगठन एवं संस्थाओं पर भी एक नज़र डालेंगे जिन्होंने आंदोलन के दौरान अपनी गतिविधियों के माध्यम से रचनात्मक कार्य करते हुए जनता में राजनीतिक जागृति उत्पन्न की। आइए शुरू करते हैं हम आज की हमारी चर्चा राष्ट्रीय आंदोलन के समय मध्यप्रदेश की शासन व्यवस्था। स्वाधीनता आंदोलन के समय मध्यप्रदेश दो प्रकार की शासन व्यवस्थाओं से संचालित रहा। जबलपुर, मंडला, सागर, बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, खंडवा और इनसे जुड़े हुए इलाके सीधे ब्रिटिश शासन के अधीन थे। ये क्षेत्र उस समय मध्य प्रांत के अंग थे। मध्य प्रांत में वर्तमान महाराष्ट्र के अनेक जिले सम्मिलित थे और इसकी राजधानी नागपुर हुआ करती थी। ब्रिटिश शासन के अधीन इन क्षेत्रों में जनता अत्यधिक कष्टों का सामना कर रही थी और राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद इन क्षेत्रों में कांग्रेस की शाखाएं स्थापित हुई। अतः राष्ट्रीय आंदोलन में इन क्षेत्रों में अधिक सक्रियता दिखाई देती है, जबकि दूसरी ओर वर्तमान मध्यप्रदेश के शेष भाग में देशी रियासतों का शासन था। इंदौर, ग्वालियर, रीवा, देवास, भोपाल आदि अनेक स्थानों की देशी रियासतें अंग्रेजों के संरक्षण में थी, अर्थात यहाँ पर देसी राजा रजवाड़ों का शासन था, लेकिन ये रजवाड़े ब्रिटिश संरक्षण में रहकर कार्य करते थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात अंग्रेजों ने देशी रियासतों के शासकों के प्रति सद्भावना की नीति अपनाई। इसके अतिरिक्त रियासतों की जनता रियासती शासन व्यवस्था से अपेक्षाकृत संतुष्ट थी, क्योंकि ये क्षेत्र अंग्रेजों के प्रत्यक्ष नियंत्रण में नहीं थे। अतः रियासतों में राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित गतिविधियां अपेक्षाकृत मंद गति में रही। इन रियासतों के देशभक्त व्यक्ति राष्ट्रीय आंदोलनों में भाग लेने के लिए पड़ोसी प्रांतों में जाया करते थे और आंदोलनों में सक्रिय भाग लेते थे। इसी प्रकार ब्रिटिश शासन क्षेत्र में चल रहे आंदोलन में कार्यरत स्वतंत्रता सेनानी ब्रिटिश शासन के दमन से बचने के लिए इन रियासतों में शरण ले लिया करते थे। लेकिन हम कह सकते हैं कि आज़ादी के इस महायज्ञ में मध्यप्रदेश के स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, चाहे यह सशस्त्र विद्रोह के रूप में रहा हो या भूमिगत होकर किया गया विरोध हो या प्रजामंडल के सक्रिय सदस्य के रूप में किया गया उनका कार्य हो। मध्यप्रदेश की जनता ने कंधे से कंधा मिलाकर आज़ादी की लड़ाई में अपना सर्वस्व न्यौछावर करने में तनिक मात्र भी संकोच नहीं किया। आइए अब हम उन समाचार पत्रों पर बात करते हैं जिन्होंने मध्यप्रदेश में राष्ट्रीय जन जागरण उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। वैसे तो मध्यप्रदेश में राष्ट्रीय चेतना में वृद्धि के लिए अनेक कारकों का संयोग रहा, लेकिन इनमें समाचार पत्रों की भूमिका महत्वपूर्ण रही। राष्ट्रीय आंदोलन के समय लोकमान्य तिलक, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय आदि नेताओं के आगमन ने मध्यप्रदेश में राष्ट्रीयता की भावना को बल दिया। उस समय ऐसे अनेक समाचार पत्र प्रकाशित हुए जिन्होंने ब्रिटिश शासन की अन्यायी एवं दमनकारी नीति से जनता को आंदोलन के लिए प्रेरित किया। इन समाचार पत्रों में कर्मवीर, अंकुश, सुबोध सिंधु खंडवा से, न्याय सुधा हरदा से, आर्य वैभव बुरहानपुर से, लोकमत जबलपुर से, प्रजामंडल पत्रिका इंदौर से, सरस्वती विलास जबलपुर से, साप्ताहिक आवाज़ एवं सुबह वतन भोपाल से प्रकाशित किए जाते थे। इन समाचार पत्रों को ब्रिटिश शासन की दमनकारी प्रेस नीति का सामना करना पड़ा और जब ब्रिटिश शासन के प्रतिबंधों के कारण समाचार पत्र प्रकाशित नहीं हो सके, तब गुप्त रूप से बुलेटिन एवं पर्चों ने जनता में जन जागृति उत्पन्न करने का कार्य किया। इन समाचार पत्रों के अलावा राष्ट्रीय आंदोलन के समय मध्यप्रदेश में ऐसी अनेक संस्थाएँ एवं संगठनों की स्थापना हुई जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन की गतिविधियों में संलग्न रहते हुए रचनात्मक कार्य भी किए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इन संगठनों में अग्रणी भूमिका निभाई। रियासतों में प्रजामंडल तथा सार्वजनिक सेवा संघ प्रमुखता से उभरे। इनके अतिरिक्त गुरुकुल उन्नीस सौ उनतीस में सतना में स्थापित किया गया, हिंदुस्तानी सेवा दल 1931, चरखा संघ रीवा, ग्वालियर राज्य सेवा संघ तथा हरिजन सेवा संघ 1935 में ग्वालियर में गठित किए गए। लोक सेवा संघ उन्नीस सौ उनचालीस में खरगोन में, ग्राम सेवा कुटीर 1935 में सेंधवा में, सेवा समिति बैतूल में, सेवा मंडल रतलाम में, ज्ञान प्रकाश मंडल इंदौर में स्थापित की गई ऐसी संस्थाएँ थीं जिन्होंने रचनात्मक कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस तरह स्पष्ट होता है कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारत में अनेक राजनीतिक दलों एवं समाजसेवी संस्थाओं का गठन हुआ, जिनकी रीति नीति कांग्रेस से पृथक अवश्य थी, परंतु आंदोलन में उनकी उपस्थिति महत्वपूर्ण थी। इस पूरे विवरण से स्पष्ट होता है कि राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान मध्यप्रदेश की जनता ने अपना जो योगदान दिया वह इतिहास में अविस्मरणीय रहेगा। प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस चर्चा के साथ हमारा अध्याय दस स्वतंत्रता आंदोलन में मध्यप्रदेश का योगदान नामक अध्याय पूरा होता है। अगले वीडियो में हम इस अध्याय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों और बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित ऑनलाइन क्विज गेम लेकर आपके सामने पुनः प्रस्तुत होंगे।